मध्य प्रदेश के 10 लाख कर्मचारियों का मंगल पर आया बड़ा अपडेट। मध्य प्रदेश के 10 लाख कर्मचारियों का मंगल घोषणाओं पर मुहर, ढाई लाख संविदा कर्मियों के बढ़ेंगे 750 से 10,000 रुपये। भोपाल राज्य ब्यूरो। प्रदेश के करीब 10 लाख कर्मचारियों के लिए मंगलवार का दिन मंगलमय हो गया। शिवराज कैबिनेट ने करीब साढ़े सात लाख नियमित कर्मचारियों का महंगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ाकर बयालीस प्रतिशत कर दिया। नई संविदा नीति को स्वीकृति देते हुए करीब ढाई लाख संविदा कर्मचारियों को सौ प्रतिशत वेतन देने के प्रस्ताव पर मुहर लगा दी। अभी इन्हें समकक्ष नियमित कर्मचारी के मुकाबले नब्बे प्रतिशत वेतन ही दिया जाता था। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अलग अलग स्थानों पर दोनों घोषणाएं की थी। वेतन में 10 प्रतिशत की वृद्धि होने से संविदा कर्मचारियों को 750 से दस हजार रुपये तक का मासिक लाभ होगा। इसके अलावा कैबिनेट ने प्रदेश की सड़कों और फ्लाईओवर निर्माण के लिए अठारह सौ इक्यासी करोड़ रुपये स्वीकृत किए हैं। महंगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ाने से नियमित कर्मचारियों को प्रतिमाह नौ सौ रुपये से अधिकतम छह हजार पाँच सौ रुपये का लाभ होगा। उन्हें तीन समान किस्तों में जनवरी से जून तक की एरियर राशि का भुगतान किया जाएगा। साथ ही निवाड़ी में दो जिला कार्यालयों के लिए 19 पद स्वीकृत किए गए हैं। संविदा कर्मियों को ये लाभ। नई संविदा नीति लागू होने पर संविदा कर्मचारियों के लिए प्रतिवर्ष अनुबंध की प्रक्रिया समाप्त होगी। उन्हें नई अंशकालीन पेंशन योजना, अनुकंपा नियुक्ति एवं नियमित कर्मचारियों की तरह मिलने वाले लाभ की पात्रता होगी। आकस्मिक व अर्जित अवकाश, मातृत्व व गर्भपात अवकाश और स्वास्थ्य बीमा, महंगाई भत्ते का लाभ मिलेगा। महिला संविदा कर्मियों को सात दिनों का आकस्मिक अवकाश अलग से मिलेगा। अब इन्हें प्रतिमाह 750 से अधिकतम दस हजार रुपये का लाभ वेतन में होगा। समयमान वेतनमान भी मिलेगा। जिन कर्मचारियों ने जुलाई 2023 को 35 वर्ष की शासकीय सेवा पूरी कर ली है, उन्हें चतुर्थ समयमान वेतनमान देने का निर्णय भी कैबिनेट ने किया। इससे कर्मचारियों को 2000 से लेकर 10,000 रुपये तक का लाभ होगा। एरियर का भुगतान करने से इस वित्तीय वर्ष में 1520 करोड़ रुपये का अतिरिक्त अनुमानित व्यय भार संभावित है। साढ़े सात लाख कर्मचारियों को सरकार ने दी चार प्रतिशत महंगाई भत्ता वृद्धि की सौगात। अगस्त के वेतन में होगा 900 से 6,500 रुपये का लाभ। संविदा कर्मियों को नियमित कर्मियों की तरह मिलेंगी सुविधाएं।